तक स्पेक्ट्रम के बुक का मॉडर्न हिस्ट्री में चैप्टर नमर टैन पार्ट हमारा नाइंथ है यह काकी लंदी था इसलिए इसके पार्ट्स आ रहे हैं तो यह जो पूरा ही चैप्टर है यह बहुत इंपोर्टन है प्लीज इसको जरूर जाकर देखेगा इसके प्रिव तो यह पार्ट में गोरें तब सीकोल न स、बस पार्ट्स नाद करेंग टंआ तो आज हम जो पूर्डेंगे वह यहां पर हमनेara इलेक्शन रिजल्ट हमने कवर कर लिये थे यह हमने पहले पहले कर लिया था तो दो काबिनेट अश्ञन आज हमने यह पढ़ना है and this one, ठीक है communal holocaust and the interim government तो यह आज कवर करेंगे तो इसमें देखिए जो cabinet mission दाना, सबसे बहले आपको यह पता होना चाहिए कि कब आया था इसमें कौन-कौन से members आये थे 3 British members थे जो आये थे high powered mission को जो ले के आये थे तो सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि 1946 FAB में यह आये थे हुआ था और किसकी government चल रही थी उस टाइम पे एकली की government और इसने तीन जो है वो हाई पावर mission को यह हाई पावर्ड मिशन था जिसके अंदर इसने 3 British members को भेजा था तो इनके नाम आपसे पूछ लिया जाते है कि 3 members कोन कोन से आये थे तो यह आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है यह prelims में पूछा जा सकते आपके ठीक है तो एक थे Patrick Lawrence यह कूँ थे Secretory of State थे of India ठीक है SOS थे Second आपके थे Scatford Crips जो Crips Mission में आया था वो समझाया था आपको तो यह वो थे यह कूँ थे President थे of the Board of Trade ठीक है तो President थे Board of Trade यह भी पूछ लिया जाता है किस चीज के President थे उस टाइम पर यह ठीक है उसके बाद तीसरे जो आये थे वो थे A.V. Alexander यह कूँ थे First Lord of Admitlery ठीक है तो A.V. Alexander तो इन तीनों का नाम आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है ठीक है तो यह कूँ थे First Lord of Admitlery ठीक है तो इन तीनों का नाम आपको याद नहीं उसके बाद क्या होता है कि यह किस तीस के लिए आते है कि नेगोशियेट करनी है इनोंने पीसफुल मैनर से जो ट्रांसफर ओफ पावर दी जाएगी भारत को ब्रिटिश सरकार के दवारा उसके उपर यह कैबिनेट मिशन जो है वो लाया गया था तो अभी तक हमने यह पड़ा कि 1946 में फ्रैब में यह लाया गया था अब बात कर लेते हैं why British withdrawal seems immediate now तो इसके कुछ points है वो आपको मैं बता देती हूँ तो अभी हम बात कर रहे हैं why British तो इसमें यह सब parts हैं तो यह ध्यान रखेंगे ठीक है किसी बात कर रहे हैं cabinet mission की seemed imminent now ठीक है तो इसमें first point में आपके पास यह आएगा कि जो success था nationalist forces का struggle मुमेंट में वो एक fairly evident था लेकिन उसके यह कब हुआ था जब war खतम हो गया था at the end of the ठीक है उसके बाद nationalism जो था वो एक तरह से untouched रह गया था कुछ section of society से आपको भी पता है कि जो nationalism की भावन अगर starting से सब में होती तो शायद भारत काफी जल्दी आजाद हो जाता लेकिन कुछ कुछ जगह पर यह nationalism जो है वो untouched रह गया कुछ societies and कुछ sections and कुछ areas के अंडर ठीक है तो पहली बात आपके पास याएगी जो success of the nationalist forces struggle थी वो fairly evident हुआ at the end of the war जब second world war finish हुआ second world war का जब end हुआ तभी जो है nationalism जो है वो ज्यादा जगह पर हमें देखने को मिला and उससे पहले कुछ जगह पर untouched रह गया थीक है untouched nationalism before it in some sections and the areas ठीक है तो यह आप यादखेंगे और जो second point है वो कहता है कि जो demonstrations किये जाते थे among the bureaucracy or loyalist sections में क्योंकि ICS recruitment and policy of indianization had and did the British domination of ICS जो कि first world war के time पे हुआ था and 1939 के time पे जब British Indian parity हुई थी तो अब क्या होने लगा कि यह जो Britishers थे जहसे कि मैंने आपको बताया कि यह AHP कम कर देते थे ICS के लेकिन उसके बाद भी काफी हमारे भारतियों ने ICS के प्रिक्षा को पास किया लेकिन उसके बाद जो है हाई पोस्ट रैंक्स जो है वो प्रोवाइड करवानी चाहिए फिर उसके बाद जो लोंग वोड चलता है वो एक मतलब economic worries लेके आता है जिसके कारण से फिर जादा इंकल्यूट करना शुरू कर देते हैं और वोर के बाद तो ब्यूरोक्रेसी जो है वो 1942 से ही ले लीजए तो यह काफी सारे इंडियन को भी रिक्र्यूट किया जाता है उसके बाद ब्रिटिश थर्ड पॉइंट हमारे पास आ जाता है वो किसके उपर था फोर्ड़ कंसाइलेशन के लिए एकसेप्ट फुल फ्रीडम की आपको फुल फ्रीडम नी मिलेगी लेकिन आपको याद होगा क्रिप्स में मैंने आपको बताया कि डॉमिनियन स्टेटस देने की बात कर देते हैं लेकिन यहां पर वो क्या नहीं देने की बात करें फुल फ्रीडम देने की बात अभी नहीं करें उसके बात इसी में ही थर्ड पॉइंट में की वो कैसे ब्रेटिशर से रिग्रेशन में की पॉलिसिस लेके आते थे कि जो नॉन वॉलेंट रिजिस्टन था अपने बर्डिश के जाता था बाद नेक फोर्स बहांड गॉर्वर्मेंट स्टूड एकस्पोसट और गॉर्मेंट जैसे ही जैसे लाठी जाज उगारा करती थी या अगेस्ट होती थी इंडियन्स के तो वह एकस्पोस हो जाती थी जो Britishers है वो बहुत cruel है ट्वाट्स था इंडियन्स ठीक है उसके बाद उनकी जो प्रेस्टीज थी उसमें भी फिर सफर करते हैं वो मतलब कि अगर तो वो अच्छा बीहेव करेंगे भी दा इंडियन्स तभी तो इंडियन्स कहेंगे कि हाँ नए ब्रेटी सरकार सही है लेकिन जब वो अपने रिग्रेस्टीज लेके आएंगे अगेंस था इंडियन्स तो वो क्यों कहेंगे तो उनके प्रिस्टेज में फड़क पड़ेगा ही पड़ेगा ठीक है इसी में ही थर्ड सब पॉइंट यह है कि जो एफर्ट किये जाते थे बादा कॉंग्रेस डिसमें तो कॉंग्रेस मिनिस्ट्रीज को कैसे पावर में लेके आना है प्रोविंसिस के अंदर यह भी बिल्कुल भी कुछ भी क्लियर नहीं था तो थर्ड पॉइंट पे हमने बात की कि जो ब्रिटिश की रिगरेसिव पॉलिसी थी उसमें भी काफी सारी लिमिटेशन्स थी एंड कॉंट्राडिक्शन्स थी ठीक है उसके तीन पार्ट मैंने आपको बताए अभी फॉर्थ पॉइंट पे हम बात करेंगे कि कॉंग्रेस राज की जो कॉंट्रिशनलिजम या फिर कॉंग्रेस राज आप बोल सकते हैं वो प्रूफ हुआ एज बिग मॉरल बूस्टर ठीक है और काफी सारी लोगों को help me in deeper penetration of the patriotic sentiments थीक है तो कॉंग्रेस राज आने से क्या हुआ कि लोगों को nationalism की भावना जागी थीक है और patriotism उनमें जागा फिफ्ट पॉइंट में आपके पास आएगा कि डिमांड्स थी जो आइने प्रिजनर्स कि फ्रॉम विदिन दा आर्मी और रिवोल्ट ऑफ आर आइने रेटिंग्स वो काफी जादा बढ़ने लगी और क्योंकि मैंने आपको अभी पीछे भी बताया था आइने प्रिजनर्स क सुभास्चंदर बोस का भी कैसे वो कमांड संबालते हैं उनकी जपान में फिट सिंगापूर में ठीक है और वो कैसे पहले जर्मनी जाते हैं यह सबी बाते हम पुरानी वीडियो में कर चुके हैं तो इसमें क्या इनोंने बोला कि जो आइने प्रिजनर्स की जो डिमांड् प्रिज होनी शुरू हो गई और आंड फोर्स जो थी वो इतनी रिलाइबल नहीं थी कि वो कॉंग्रेस इफदा कॉंग्रेस स्टाटिटी टाइप मास मुमेंट की वो नहीं कर सकती थी मतलब इंडिया नेशनल आर्मी ऐसा कुछ स्टैप नहीं ले सकती थी जैसे 1942 में पूछा जा सकते कि कौन सा मास ट्रगल उनने किया था ठीक है तो इस टाइम एडिट बाइड प्रोविंशल मुनिस्ट्रेइस तो प्रोविंशल मुनिस्ट्रेइस का भी काफी योगदान रहा था उसके अंदर तो इन्होंने यह बोला उनकी डिमांट्स बढ़ रही थी ले कैसे सामने आते हैं हल्प करने में लेकिन ऐस सच उनका मास मुमेंट नहीं था लेकिन उन्होंने हल्प तो की थी ठीक है उसके बाद सिक्स पॉइंट में आपके पास आता है कि जो ऑनली और्टर्निटिव बचता है और आउटर रिप्रेशन का ओफ दा मास मुमेंट जो हु पूरा ऐसा लग रहा था कि इंपोसिबल होगा लेकिन फिर भी वह हुआ हाला कि क्विट इंडिया मुमेंट में आपको याद हो का फिसारी लीडर्स को जो है वो जेल में इंप्रिजन कर दिया गया था लेकिन फिर भी वह एक तरह से पूरा सक्सेस्फुल ही माना जाएगा क्योंकि उसमें महात्मा गांदी जी ने भी थोड़ा सा वाइलेंस का एलाउड कल दिया था उसको और दू अन्डाइ का नारा दिया था तो सेवन्थ पॉइंट में आपके पास आता है कि जो गॉर्डमेंट यूनोंने रिलाइस करना शुरू कर दिया नेक्स्ट की सैटलमे हमने कर लिया है मास मुमेंट के उपर ही था यह सिक्स पॉइंट और सेवन्थ के उपर यह कि जो गॉर्डमेंट उसने सैटलमेंट की बात शुरू कर दी क्योंकि मास मुमेंट जो है वह बहुत मतलब की बुरा रूप ले चुका था तो उसके बाद जो ब्रेटिश पॉलिस कि अगर बात शुरू हो गए कि इंडिया ब्रेटिश गवर्मेंट के उसके बाद ट्रांसफर ऑफ पावर की बात धीरे धीरे स्टार्ट होने लगी नेचर ऑफ पोस्ट इंपीरियल इंडिया ब्रेटिश रिलेशन के अगर हमने इनको अलग से मतलब हमने पावर सारी सोप भारत को अजाद हमने कर दिया इनको फिर हमने पोस्ट उसके इंपीरियलिजम के हमने क्या रिलेशन्स कैसे रिलेशन्स हमने इनके साथ रखने हैं तो यह सारी बात आपके पास आ जाती है वाई ब्रेटिश विड्रॉल सेम्स एमिटियन नाव तो इसमें आपको साथ तो उसके बात आता है अब इव आ गई है वो की कैबिनेट मिशन प्लान जो है वो लाया गया है तो अब भी मैं लिख देती हूं ओन इव ओफ कैबिनेट मिशन प्लान चीक है तो अब इसमें देखते हैं क्या हुआ कि जो कॉंग्रेश की डिमांड थी डाट पावर तो बी ट्रास्फ़र्ट तो दॉट जो क्याना तो तो यहां पर मुस्लिम मेजॉरिटी जैसे ज्यादा है तो वहां पर हम ऑटोनोमी दे देंगे सेल्फ डेटर्मिनेशन की चीजे देंगे ठीक है लेकिन ओनली आफ्टर ब्रिटिश लेफ्ट ठीक है जब ब्रिटिश पूरा तरह से भारा छोड़ जाएंगे तब ठीक है तो यह कॉंग्रेस की डिमांड थी उसके बाद ब्रिटिश बिड फॉर दर युनाइट अड फ्रें आफ्ट बात की अधिवारत उनोंने फ्रेंड लिए की बात की अधिव पार्टनर इदिफेंस ओफ कॉमन वेल्थ बिकाज एंड ब्रिटिया को जो है उसको में बाड अब ब्रिटिश पॉलिसी आपके इसलिए वो ब्रिटियन की जो डिप्लोम अशी थी कैसे हमें इंडिया को जो है वो युनाइट करके रखना है क्योंकि वो डिफेंस अपने हाथ में पहले रखना चाहते थे ठीक है अब ब्रिटिश पॉलिसी आती है इस ब्रिटिश पॉलिसी आती है अपने थे आता है। थे टिक हैं एफने एफ श्र endeavor अचे परने इस सब्सक्राइब करें थे ब्रिटिश पॉलिसी जो है वो राइग था इसी अच्रू आप यह रहे हैं यह ब्रिटिश पॉलिस्टेश आप यह बदाओ भान अचीजित जब आता है तो वह कौन सी डेटी जब रीच करता है दिली में ठीक है 24 मार्च 1946 तो इसके अंदर कुछ डिसकेशन होती है विद इंडियन लीडर्स सभी पार्टीस के तो उसमें यह इस्यू सामने आता है कि हमें इंटरिम गवर्मेंट बनानी है ठीक है इंटरिम गवर्मेंट तो हमें सेकेंड बात यह कि हमें फ्रेम करना होगा फ्रेम दा कॉंस्टिटूशन एक नए भारत के लिए ठीक है तो यह दो बाते आप याद रखेंगे जब जो है कैबिनेट मिशन भारत पहुंचता है 24 मार्च 1946 को कि इंटरिम गवर्मेंट बनाती है बनानी है एंड फ्रे कि यह दो चीज़े हमने करनी है ठीक है ऐस्टा कॉंग्रेस एंड लीग कुड नोट कम टू अनी एग्रिमेंट अब कॉंग्रेस एंड लीग जो है इन दोनों में हमेशा ही अप और पॉसी करते रहते हैं उन्दा फंडमेंटल इशू ऑफ यूनिटी एंड पार्टिशन क्य कि कहते हैं कि हमें पाकिस्तान एंड यूनाइटे इंडिया चाहिए तो उसके लिए ये एक सोल्यूशन का काम करता है अब हम बात करेंगे कि कैबिनेट मिशन प्लान क्या था उसके क्या क्या थे उसने क्या क्या पॉइंट रखे ठीक है तो उसके बार में अब हम डिसकस करत तो अब हम बात करते हैं कि जो cabinet mission plan था उसके main points क्या थे थीक है main points क्या थे तो पहली बात कि उन्होंने reject कर दी demand of the full-fledged Pakistan तो मैंने आपको पहले ही बताया कि वह उनाइट करना चाहते थे भारत को क्यों करना चाहते थे क्योंकि उनको defense की जो power थी वह अपने पास सकने थी अगर मतलब अगर अलगलग हो जाते तो defense भी बढ़त जाता तो फिर वह power जो है वह यह गेन नहीं कर पाते थीक है तो सबसे पहली बात कि जो cabinet mission plan था उसने reject कर दिया कि Pakistan वह नहीं बनाना चाहते तो उसके बाद the Pakistan so formed would include a large non-muslim population इसमें कौन-कौन होता पाकिस्तान में क्योंकि large muslim population होती जो कि 90 sorry 38% जो कि north west frontier वाली side में थी और north east बंगलादेश वाली side में जो अब बंगलादेश है वहां पे 48% थी ठीक है communal self-determination का वह भी claim करने लगा separation of Hindu majority western Bengal and Sikh and Hindu dominated Ambala Jalander divisions of Punjab उसके बाद तीसा point आता है कि deep-seated regional ties भी बन चुके थे किस-किस में Bengal and Punjab में उसका economic and administrative problems भी सामने आनी शुरू हो गई जैसे कि communication में between the different western and eastern parts of Pakistan और पांचवा point कि जो division of armed forces थे वो भी dangerous लग रहे थे उस ताइम पे second point आता है कि जो grouping of existing provincial assemblies थी उसको तीन parts में divide कर दिया गया तो वो तीन points जो थे वो section A, B and C के अंडर उन्होंने रखे तो A section में क्याता है कि Madras, Bombay, Central province, UP, United province था उस टाइम इसका नाम बिहार and Odisha ये तो थी Hindu majority provinces section B में इनोंने रखी Punjab, Northwest Frontier province and Sindh ये कौन-कौन से थे ये थे आपके Muslim majority province section C में क्या क्या था Bengal and Assam Muslim majority province ये भी Muslim majority थी ती और A वाली जो थी वो सीट of Hindu majority वाले थे और B and C वाले जो थे and Union levels पे जो है वो बनाए गई तो three tier executive and legislative province section बनाए गए तो जो constituent assembly थी वो भी elect की गई by the provinces assembly by the proportional representation तो ये भी आप याद अखेंगे provincial representation के basis पर उसको बनाया गया ठीक है हाँ जी तो उसके बाद ये एक तरह से क्या दिखाता था कि good democratic method है note based on the weightage ठीक है and fourth point आपके पास आएगा कि जो members थे from the groups A, B, C उसको separately बिठाने का decide किया गया in the provinces and also the whole constitutional assembly would sit to formulate the union constitution and next point आपके पास आएगा कि जो control था of defense communication and external affair का वो एक common center पर ही रहेगा very important point कि जो आपका defense communication external affair है वो आपका किसके पास आएगा center पर ही रहेगा ये plan था किसका cabinet mission का उसके बाद common center ये हो गया and communal question जो raise किया जाएंगे in the central legislative वो भी decide करेगी simple majority of the both communities present and voting ये याद अखेंगे and full autonomy and residual power दी जाएगी किसको provinces को very important point princely state were no longer to be under paramountry of the British government I mean British government के अंदर नहीं रहेंगी princely states उनको free कर दिया जाएगा कि वो अपना successive government चुन सके और the British government के अंदर वो आ सकते हैं ठीक है मतलब उनको free choice दे दी उन्होंने और फिर जो first elections होंगे after the first elections held a province was to be free हो सकता है वो of a group and after the ten year a province was free to call for the reconciliation of the group or union constitution meanwhile an interim government to be formed from the Constituent Assembly तो यह सबी points जो है इसके अंदर आएंगे मैंने बड़ी से यह points आपको बता दिया है तो I think आपको यह समझ में आ गयोंगे एक बड़ी रिपीट करके भी सुन लिएजिये का अगर नहीं आए कि एक बड़ी यहां पर मैं यह विला चैप्टर आज का पाली कि एक खतम कर रही हूं क्योंकि यह काफी लंबा हो जाएगा नहीं तो फिर आपको समझ नहीं आएगा ठीक है अभी एक बड़ी से यह सुनिएगा नेक्स पार्ट में मैं आपको एक बड़ी इन सभी पॉइंट से दुबारा से गो थू कर दूंगी ठीक है थैंक यू